बीपरजॉय तूफान के खतरे को देखते हुए केंद्र सरकार पूरी तरह से सतर्क, लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया गया। जी ट्वेंटी कृषि मंत्री स्तरीय तीन दिवसीय बैठक आज से हैदराबाद में। मुख्यमंत्री ने छत्तीसगढ़ में नशे के दुष्प्रभावों से समाज को बचाने व्यापक जनजागरण अभियान चलाने दिए निर्देश। और केंद्र सरकार के नौ वर्ष पूरे होने पर दुर्ग में भारतीय जनता पार्टी का लोकसभा स्तरीय व्यापारी सम्मेलन। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं थानेंद्र साहू। अब समाचार विस्तार से। भीषण चक्रवाती तूफान बिपरजॉय के आज शाम को गुजरात के कच्छ जिले के जखाऊ बंदरगाह के पास टकराने की आशंका है। इस चक्रवात से बड़े पैमाने पर नुकसान की आशंका है। मौसम विभाग के अनुसार तूफान के जखाऊ बंदरगाह के पास मांडवी और पाकिस्तान के कराची के बीच सौराष्ट्र, कच्छ और उससे लगे तटों को पार करने की संभावना है। भारतीय मौसम विभाग के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्रा ने बताया कि आज से चार दिन तक गुजरात में बारिश होती रहेगी। कच्छ और सौराष्ट्र में कहीं तेज और कहीं बहुत भारी बारिश हो सकती है। इस चक्रवात का सर्वाधिक प्रभाव कच्छ, जामनगर और देवभूमि द्वारिका जिलों में होगा। इन जिलों के तटवर्ती इलाकों में तेज बारिश हो सकती है।
तटीय इलाका के अलावा मैदानी इलाका में भी इसका असर है। Heavy to extremely heavy rainfall हो सकता है और इसके साथ साथ वहाँ विंड स्पीड भी, जैसे मैं बताया कि आज रात को 80 टू 90 के M P S wind speed हो सकता है और कल सुबह तक ये 70 टू 80 के M P S wind speed होगा और 17 तारीख के सुबह तक विंड स्पीड का कोई इम्पैक्ट नहीं रहेगा और सिर्फ 40 से 50 किलोमीटर विंड स्पीड होगा, इसमें कोई ज़्यादा डैमेज होता ही नहीं।
इधर गुजरात सरकार ने इस संभावित आपदा के दौरान आवश्यकता पड़ने पर वायुसेना, नौसेना, तटरक्षक और सेना की सहायता लेने का निर्णय किया है और आपदा प्रबंधन की तैयारियां भी जोरों पर है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन बल एनडीआरएफ के महानिदेशक अतुल करवाल ने भी अपनी तैयारियों की जानकारी दी।
फिशिंग बोट्स को एंकर किया गया है, बड़े शिप्स को हाई सीज में भेज दिया गया है जहां साइक्लोन का असर से बाहर हों।
होर्डिंग्स ऑलमोस्ट 4000 से अधिक निकाल ली गई हैं ताकि फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स की तरह वो ना बन पाएँ जब विंड उनको हिट करे और वो उड़ें या कहीं नुकसान करें। काफ़ी लोगों को इवैक्यूएट किया गया है। सॉल्ट पैन के वर्कर्स जो होते हैं उनको इवैक्यूएट किया गया है टू the extent, जैसा मुख्य सचिव गुजरात ने बयान किया था एक ब्रीफिंग में कि जो गर्भवती महिलाएं भी हैं उनको पहले से आइडेंटिफाई करके हॉस्पिटल्स में ट्रांसफर किया गया है ताकि स्टॉर्म के दरमियान अगर डिलीवरी होती है तो उसमें कोई तकलीफ ना हो।
चक्रवात के कम होने के बाद बिजली आपूर्ति को तेजी से बहाल करने पाँच सौ संतानवे कर्मियों की एक टीम बनाई गई है। तटीय क्षेत्रों में चक्रवात से प्रभावित जिलों में सरकारी स्कूलों और कार्यालयों में आश्रय गृह स्थापित किए गए हैं। इसके अलावा पश्चिम रेलवे ने चक्रवात संभावित क्षेत्रों में एहतियात के तौर पर कुछ ट्रेनों को रद्द करने का निर्णय लिया है। तेज बारिश या तूफान के कारण संचार प्रणाली में किसी भी संभावित व्यवधान को दूर करने के लिए सैटेलाइट फोन और हैम रेडियो सेवाओं को तैयार रखा गया है। इसके अलावा मोबाइल सेवा ऑपरेटरों को निर्देश दिया गया है कि वे वैकल्पिक टावरों को चालू रखें। जी ट्वेंटी कृषि मंत्री स्तरीय तीन दिवसीय बैठक आज से हैदराबाद में शुरू हुई। जी ट्वेंटी सदस्य देशों के मंत्रियों, आमंत्रित देश और विभिन्न अनुसंधान और विकास संस्थानों के प्रमुखों सहित 200 से अधिक प्रतिनिधि इस बैठक में भागीदारी कर रहे हैं। कृषि और किसान कल्याण राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने इस अवसर पर भारत की कृषि तकनीक को दिखाने वाली एक प्रदर्शनी का औपचारिक उद्घाटन किया। इस दौरान मंत्री कैलाश चौधरी ने कहा कि उभरती आधुनिक प्रौद्योगिकी किसानों के लिए बहुत मददगार होगी और ड्रोन जैसी उन्नत प्रौद्योगिकी अधिक खेती करने में किसानों को मदद करेगी। उन्होंने नई प्रौद्योगिकी को लेकर जागरूकता बढ़ाने की आवश्यकता की बात कही। इस तीन दिवसीय बैठक में सतत कृषि, महिला कृषि, विश्व खाद्य और पोषण सुरक्षा जैसे विभिन्न मुद्दों पर चर्चा होगी। इस बैठक से अलग दो कार्यक्रम होंगे। पहला कार्यक्रम लाभ लोगों और पृथ्वी के लिए कृषि व्यवसाय का प्रबंधन है। दूसरे कार्यक्रम का विषय कनेक्टिंग the digitally disconnected है, जिसमें कृषि में डिजिटल प्रौद्योगिकी की शक्ति को तैयार करने पर बल दिया जाएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ के नशे के दुष्प्रभावों से समाज को बचाने के लिए व्यापक जन जागरण अभियान आरंभ करने के निर्देश मुख्य सचिव को दिए हैं। उन्होंने कहा है कि नशा मुक्ति जन जागरण अभियान की विस्तृत कार्य योजना तैयार करने के लिए देश में नशा मुक्ति हेतु कार्य कर रहे ख्यातिनाम व्यक्तियों और संस्थाओं से आवश्यक रूप से परामर्श किया जाए। उन्होंने निर्देश देते हुए कहा कि समाज कल्याण विभाग एक माह में नशा मुक्ति जन जागरण अभियान की विस्तृत कार्य योजना प्रस्तुत करे। उन्होंने कहा है कि इस अभियान में शासकीय प्रयासों के साथ ही एनजीओ, सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक संस्थाओं का सक्रिय सहयोग प्राप्त किया जाए।
मुख्यमंत्री ने कहा कि समाज को नशे के दुष्प्रभावों से बचाने, युवा पीढ़ी को बर्बादी से बचाने तथा उनकी संपूर्ण ऊर्जा का राष्ट्र निर्माण में उपयोग करने के लिए आवश्यक है कि नशा मुक्ति हेतु बड़ा जनजागरण अभियान आरंभ किया जाए। उच्चतर माध्यमिक शालाओं, महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों के छात्रों में जागरूकता हेतु सेमिनार आयोजित किए जाएं। केंद्र में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन सरकार के नौ वर्ष पूरे होने पर कार्मिक लोक शिकायत मंत्रालय में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने एक पत्रवार्ता में अपने मंत्रालय की उपलब्धियों का ब्यौरा दिया। उन्होंने सेवानिवृत्त शासकीय कर्मियों की पेंशन प्रक्रिया के डिजिटलीकरण पर बताया कि पिछले साल हमने सबसे पहले इसके लिए फेस रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मानवीय उद्देश्य से किया। हमने बाकी विभागों और मंत्रालयों को भी इस बारे में जानकारी दी। डॉक्टर सिंह ने कहा कि अब तक यह तकनीक अपराध संबंधी मामलों के लिए इस्तेमाल की जाती थी। अब नई व्यवस्था में हमारा बुजुर्ग पेंशनर अपने मोबाइल पर चेहरा देखता है और आधार से लिंक होने की वजह से 60 सेकंड से भी कम समय में उसका ब्यौरा संबंधित बैंक में चले जाता है। इससे उसे बैंक में जाने की परेशानी नहीं उठानी पड़ती। उन्होंने कहा कि इस तरह से हमने संवेदनशीलता को तकनीक के साथ जोड़ा है।
When we were told that after certain age, 75, 80, even the biometric marks might undergo a change. So I am proud to say that we were the first in Government of India to adopt face recognition technology. और हमने बाकी विभागों और बाकी मंत्रालयों को भी इस बारे में थोड़ा सा, उनको इस बारे में थोड़ा सा इसकी अवेयरनेस भी दी, थोड़ा सा उनको इसकी भी जानकारी के साथ। उससे पहले फेस रिकग्निशन टेक्नोलॉजी अधिकतर क्राइम वर्ल्ड में इस्तेमाल होती थी कि अपना कोई लॉकर बंद कर दिया और फेस के बिना वो खुलेगा नहीं। So we were the first who used it for a good human cause, and the pensioner can just look into the camera of his mobile, which immediately verifies his face from the Aadhaar, and uh, within just about 60 seconds, even less than that, the certificate is placed at the disposal of the banker.
उन्होंने आगे कहा कि पेंशनर अब सिर्फ पेंशनर नहीं रह गया। अगर हम दो के परिदृश्य को देखें तो देश के नागरिकों की औसत उम्र बढ़ने की वजह से सेवा काल का अनुभव और स्वास्थ्य के चलते अब 60 की उम्र में रिटायर होने वाले कर्मी अपने जीवन की बेहतर स्थिति में रहते हैं। केंद्र सरकार के नौ वर्ष पूरे होने पर भारतीय जनता पार्टी के जनसंपर्क अभियान के तहत आयोजित कार्यक्रमों की श्रृंखला में लोकसभा स्तरीय व्यापारी सम्मेलन का आयोजन दुर्ग में किया गया। इस सम्मेलन में पूर्व कैबिनेट मंत्री बृजमोहन अग्रवाल और दुर्ग सांसद विजय बघेल सहित अनेक जनप्रतिनिधि शामिल हुए। वक्ताओं ने इस दौरान केंद्र सरकार की नौ वर्षों की उपलब्धियों के साथ ही व्यापार जगत के विकास के लिए केंद्र सरकार के कार्यों पर प्रकाश डाला।
दुर्ग सांसद विजय बघेल ने कहा कि केंद्र सरकार ने व्यापार तथा व्यवसाय के विकास के लिए अनेक तरह की योजनाएँ चलाई हैं, जिसका लाभ हर वर्ग के व्यापारियों को मिल रहा है।
जागृत हुआ है सरकार के प्रति। वो बताता है कि निरंतर आप किसी भी व्यापारी के पास आप पहुँच जाइए, भले ही अगर वो पार्टी के कारण सिद्धांत से अलग जुड़े हों, लेकिन दबे जुबान से वो भी महसूस करते हैं कि पहले क्या होता था, वर्तमान में क्या हो रहा है। मतलब जीएसटी आने के बाद एकदम स्वतंत्र रूप से व्यापार कर रहे हैं। पहले डर और भय था कि कब कोई अधिकारी पहुँच जाए, एक छोटे से कागज़ के लिए उनको परेशान करे और उनसे घूस ले। तो ये जो जीएसटी आने के बाद ये सब खत्म हो गया है और ईमानदारी से जो व्यापार करने वाले जो व्यापारी हैं वो खुश हैं।
वहीं पूर्व कैबिनेट मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने राज्य सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए कहा कि राज्य सरकार हर मोर्चे पर विफल रही है।
ये इनके जेब भरने का साधन बन गया है। सरकार के खजाने में जितने पैसे जा रहे हैं उससे ज़्यादा पैसे कांग्रेस के और सरकार में बैठे हुए लोगों के जेब में जा रहे हैं। और ये बड़ा दुर्भाग्य है कि जो सरकार शराबबंदी की बात करती थी वो शराब से राजस्व बढ़ाने की बात कर रही है और शराब बंद तो नहीं हो रही है पर घर पहुँच सेवा शुरू हो गई है। लोगों को दवाई घर पहुंचकर नहीं मिलती है परंतु शराब मिलती है और इसका बदला प्रदेश की महिलाएँ निश्चित रूप से आने वाले चुनाव में लेंगी।
इस दौरान चेंबर के पदाधिकारियों के अलावा क्षेत्र के व्यापारी और भाजपा के कार्यकर्ता भी बड़ी संख्या में मौजूद थे। भारत का प्रतिष्ठित चंद्रमा मिशन चंद्रयान अगले माह जुलाई में प्रक्षेपित किए जाने का कार्यक्रम है। केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने एक समारोह के दौरान मीडिया के सवालों के जवाब में यह खुलासा करते हुए कहा, अगर चीज़ें योजना के अनुसार चलती है तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र इसरो अपने महत्वाकांक्षी चंद्रयान तीन मिशन का प्रक्षेपण करेगा, जिसका उद्देश्य अंतरिक्ष यान को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतारने के लिए महत्वपूर्ण तकनीक का प्रदर्शन करना है। मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा कि भारत के पहले चंद्र मिशन चंद्रयान एक ने पहली बार चंद्रमा की सतह पर पानी की उपस्थिति की पहचान करके देश को विश्व पटल पर गौरव दिलाया था। इस खोज को अमेरिका की नासा जैसी दुनिया की प्रमुख अंतरिक्ष एजेंसियों ने भी महत्व दिया था। उन्होंने कहा, चंद्रयान में लैंडर और रोवर पर लगे वैज्ञानिक उपकरण चंद्र पर्यावरण सहित चंद्रमा के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन करने में सक्षम होंगे। और अब कुछ खबरें जिलों से।
छत्तीसगढ़ के कैबिनेट मंत्री ताम्रध्वज साहू ने बुधवार 14 जून को बेमेतरा प्रवास के दौरान गृह विभाग के अधिकारियों की अपराध एवं कानून के संबंध में समीक्षा बैठक ली। बैठक में मंत्री ने पुलिस अधीक्षक भावना गुप्ता से जिले के थाना परिसीमन, चौकी लाइन, बल की उपलब्धता तथा सुरक्षा संबंधित अन्य विषयों की जानकारी ली। बैठक के दौरान पुलिस अधीक्षक ने जिले में चल रहे कानून व्यवस्था और घटनाओं के बारे में विस्तार से चर्चा की। छत्तीसगढ़ सरकार की महत्वाकांक्षी सुराजी योजना से ग्रामीणों को नई दिशा मिली है। योजना से अब गांवों की तस्वीर और तकदीर बदलने लगी है। बिलासपुर जिले में विकासखंड बिल्हा के ग्राम पंचायत धौरा मोड़ा के आश्रित ग्राम बरपाली की महिलाओं को स्वावलंबन की नई राह मिल गई है। इससे पहले समूह की महिलाओं के पास आय का कोई जरिया नहीं था, जिससे उन्हें दूसरों पर आश्रित रहना पड़ता था, लेकिन अब उन्हें आर्थिक रूप से किसी पर निर्भर नहीं रहना पड़ रहा है। इन महिलाओं ने एक समूह बनाकर वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने का काम शुरू किया है। कोंडागांव पुलिस ने माकड़ी के हीरापुर में दो लाख रुपए के चोरी के दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों ने यहां के साप्ताहिक बाजार में अड़सठ वर्षीय बुजुर्ग के पास व्यवसाय के लिए रखे दो लाख रुपए की चोरी कर ली थी। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर संदेहियों को तलाशा और आरोपी पकड़े गए। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। बीपरजॉय तूफान के खतरे को देखते हुए केंद्र सरकार पूरी तरह से सतर्क, लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया गया। जी ट्वेंटी कृषि मंत्री स्तरीय तीन दिवसीय बैठक आज से हैदराबाद में। मुख्यमंत्री ने छत्तीसगढ़ में नशे के दुष्प्रभावों से समाज को बचाने व्यापक जनजागरण अभियान चलाने दिए निर्देश। और केंद्र सरकार के नौ वर्ष पूरे होने पर दुर्ग में भारतीय जनता पार्टी का लोकसभा स्तरीय व्यापारी सम्मेलन। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।